नदीम एक गरीब मजदूर था गरीबी के चलते आज उसे असलम खान के घर मजदूरी करनी पड़ी असलम खान के यहां बकराईद का जश्न होने वाला था इसलिए असलम खान ने मकान के उपर की छट बनवाने का काम शुरू किया नदीम बात के कुछ मजदूरों के साथ चट के काम में लग गया अरे रशीद मिया ये क्या कमजोर से मजदूर काम के लिए बुला लिए अगर ऐसे ही ढीले बनकर काम करेंगे तो इस बकराईद की जगा अगली बकरीद तक ये चट बनकर तयार होगी चिंता मत करो हुजूर आपका काम समय से पहले करवा कर ही मैं दमलूँगा अभी इनके रोटी खाने का समय हो रहा है इसलिए थोड़े आलसी हो गए है ओ नदीम छट का उधर का हिस्सा कितना बनकर तयार हुआ है हुजूर बस थोड़ा काम बाकी है फिर हम सब इधर की तरफ लग जाएंगे तीन से चार दिन में छट बनकर पूरी तयार हो जाएगी हुजूर कुर्बानी का बकरा आ गया है जैसा आपने बोला था बिलकुल वैसा अरे बा इस बार तो बकराईद पर मसा ही आ जाएगा लेकिन बात सुन प्छे से बान देना ताकि कोई चुरा ना पाए अजकल किसी का कोई भरोसा नहीं लोग अपना बकराईद मनाने के लिए सुना है दूसरों के बकरे कुछ औरी कर लेते हैं और वैसे भी हमारे यहां तो मस्दूर काम कर रहे हैं इन वैसे किसी का क्या भरोसा कब किसकी नियत बिगड़ जाए असलम खान उन गरीब मस्दूरों की तरफ टेड़ी निगाह करके देखने लगा मस्दूर बिचारे कुछ नहीं बोले चुप चाप वो काम पर लगे रहे शाम को छुट्टी होने के बाद सब मस्दूरों को उनके पैसे दिये गए हुजूर मस्दूरों को आज के पैसे देने हैं मैं सोच रहा था आप मुझे दे दो तो मैं इन्हें बाट दू फिर कल सुबह ये सब समय पर पहुँच जाएंगे अरे रशीद भाई तुमने कह दिया और ये सब समय पर आ गए ऐसा कभी नहीं होता अब इस नदीम को ही देख लो आज भी दस बजे काम पर पहुचा पूझ इससे आज ये देर से क्यों आया था हुजूर बेगम को एक महिना पहले ही बच्चा हुआ है घर में देखभाल करने वाला कोई भी नहीं है पत्नी की तबिया ठीक नहीं थी इसलिए बच्चे की देखभाल कर रहा था तभी आने में देर हो गई मैं कल समय पर आऊंगा मालिक तो फिर तो काम पर क्यों निकलाए घर में बच्चे की और बेगम की देखभाली कर ले काम करने की क्या जरुवत है देख रशीद मैं तो सोच रहा हूँ तो इसकी जगह किसी और मजदूर को पकड़ ले नहीं तो ये रोजाना ही देर से आएगा नहीं नहीं अब मुझे आने में देर नहीं होगी मालिक मैंने बेगम की अम्मी को बला लिया है कुछ दिन वो यहां रह जाएंगी फिर मुझे समय पर आने को मिल जाएगा ऐसे मुझे काम से मत निकालो हुजूर बड़ी मुश्किल से मैं घर परिवार चलाता हूँ मुझे बड़ी परिसानी हो जाएगी हुजूर कुछ दिन और देख लेते हैं अगर नहीं आया तो मैं खुद इसे काम से निकाल दूँगा ठीक है तो आज फिर इसके सो रुपए काट कर दे तबी इससे समझ आएगी पकड़ इसके डेड़ सो रुपए हाथ में दे दे मालिक मेरे घर में छोटा बच्चा है आप मेरे इतने रुपए काट लोगे घर में खाने को कुछ भी नहीं है बच्चे का दूद भी खरीड़ना है घर में खाने का सामान और रासन भी खतम है बड़ी मुश्कल से रशीद नदीम की बाद बीच में ही काट देता है अरे बड़े लोग है इनके सामने इतना बोलना सही नहीं है जितने दे रहे हैं उतने रख ले नहीं तो इस काम से भी जाएगा ये तो मैं हूँ जो तेरा काम बचाने की फिराक में हूँ और तू जान बुझकर अपने पैरों पर कुलहरी मार रहा है चल अब चुप चाप जा और कल समय पर आजाना नदीम की मजबूरी थी कि वो अपनी गरीबी के कारण इस समय चुप था वो कुछ नहीं बोला और डेर सो रुपे लेकर उसने बाजार से कुछ सामान और बच्चे के लिए दूद खरीदा और घर पहुँचा अच्छा हुआ आप सबसियां ले आए मैं जल्दी से कुछ खाने का बना लेती हूँ सलमा तो बच्चे के पास बैट खाना मैं बना लेती हूँ क्या हुआ क्या करो सलमा मुझे जबरदस्ति असलम खान के घर काम करना पड़ रा है क्या हुआ बेटा सब ठीक तो है ना नदीम असलम खान के घर हुआ आज का सारा वाक्या बताता है ये तो असलम मिया की बात बहुत ही गलत है थोड़ा तो उने खुदा से डरना चाहिए कि ऐसे हम गरीब मजदूरों के पैसे काट कर वो अपने ख़जाने भर कर क्या ही करेंगे बेटी इन लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता कोई गरीब मजदूर बेचारा पूरा दिन मेहनत करके जो थोड़े पैसे कमाता है ये लोग उसे कोई एहमियत नहीं देते ये पैसे वाले अपना रौब अलग ही दिखाते हैं गरीब मजबूर बेचारे इनके आगे कुछ नहीं बोल सकते ये लो तुम दोनों खाना खाओ मैं गरम गरम रोटी सेख रही हूँ सलमा तू भी खाले बेटी तेरा भूखा रहना बच्चे के लिए ठीक नहीं कोई नहीं अपने बीबी बच्चों के लिए थोड़ा बरदास्त कर लूँगा कल सुभा जल्दी निकल जाओंगा अगले दिन नदीम जल्दी ही काम पर चला जाता है इतनी देर तक मजदूर काम पर नहीं आये थे नदीम छट पर गया और अपना काम करने लगा तभी तेज वारिश हो गए जिस कारण छट पर पानी भर गया अरे आज तो काम हो ही नहीं सकता वारिश में छट गीली हो गई है अब तो काम कल ही करना पड़ेगा देखता हूँ रसी दमिया को फोन कर लूँगा इसी कारण मुझे लगता है बाकी मजदूर भी काम पर नहीं आये है मुझे लगता है सबने छुट्टी कर ली होगी मैं भी घर ही चला जाता हूँ नदीम घर जाने लगता है तभी असलम उसे आवाज लगाता है अरे अरे कहां जा रहे हो अभी सारे मजदूरों को आने दो आज छटका काम नहीं तो बगीची के सारी सफाई तुमसे ही करवा लूँगा कम से कम मेरा दिन तो खराब नहीं होगा महमान आएंगे तो पुरा घर साफ करना ज़रूरी है जाओ मैं अभी थोड़ी देर में आता हूँ फिर तुम्हें पता दूँगा कि बगीचे को कैसे साफ करना है जी हुजूर नदीम बगीचे की सफाई करने के लिए चला जाता है और भी मजदूर आ जाते हैं और वो भी असलम खान के कहने पर बगीचे की सफाई करने लगते है सफाई करते हुए नदीम गमले को हटा कर साइड में रख रहा था तब ही उसके हाथ से गमला छूट किया असलम खान गुस्से में आ जाता है और नदीम को थपड़ मार देता है तुम्हें पता भी है जो गमला तुमने तोड़ा उसकी कीमत कितनी थी मेरे खास दोस्त ने ये गमला तोहफे में मुझे दिया था और तुमने इतना कीमती गमला तोड़ दिया पहले ही रशीद को कह रहा था कि तुम्हें काम पर न रखे पर उसने मेरी बात नहीं मानी नहीं तो तुम आज इतना बड़ा नुकसान ना करते अब दूर हो जाओ मेरी नजरों से जाओ यहां से और मुझे अपनी शकल मत दिखाना मालिक मैंने जान बुझ कर नहीं तोड़ा गलती से मेरे हाथ से छूड़ गया ऐसे मुझे नौकरी से मत निकालो हुजूर मेरे लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी तू ऐसे नहीं मानेगा रुक मैं नौकरों को बुला कर अभी तुझे धक्के मार कर यहां से निकलवाता हूँ जैसे ही असलम गुसे में आगे बढ़ता है अचानक उसके पैर में एक सांप काट लेता है और असलम छटपटा कर जमीन पर गिर जाता है नदीम और बाकी मजदूर यह सब देख रहे थे अरे इनना तो सांप ने काट लिया मुझे जल्दी ही कुछ करना होगा अरे तो पागल है जो इसकी मदद कर रहा है असलम खान की आँके बंद होती जा रहे थी पर उसे पता था कि नदीम उसके पास ही बैठा है तब ही रशीद भी आ जाता है नदीम कोशिश करके असलम के पैर से जहर निकाल देता है पर इस कोशिश में नदीम भी थोड़ा बेहोश होने लगता है इतने देर में रशीद फोन करके डॉक्टर को भी बुला लेता है घबराने की कोई बात नहीं है असलम यह खत्रे से बाहर है नदीम को भी मैंने इंजेक्शन लगा दिया है उसकी तब्यत में भी सुधा रहे कुछ देर बात दोनों की तब्य ठीक हो जाती है आपको पता है अज नदीम ने अपनी जान पर खेल कर आपकी जान बचाई है हाँ बेगम जब मैं बेहोशी में आ रहा था उसी हालत में मुझे धुनला सा दिखाई दे रहा था असलम बेटा वैसे तो नदीम ने तुम्हारे लिए जो किया है उसके बदले जितना भी करो वो कम है क्योंकि इस एहसान को चुकाना बेहड नामुम्किन है पर तुम अपने हाथों से बकराईट पर नदीम और बाकी सब मजदूरों को तोहफे दे कर इनके चहरे पर खुशी लाशकते हो जी अपू आप ठीक कह रहे हो इस पार नदीम और बाकी सब मजदूर अपने अपने घरों में खुब बढ़िया तरीके से बकराईट मनाएंगे आप सब बेफिक्र रहो इस बार बकराईट पर आप सब को मेरी तरफ से धेरों उपहार दिये जाएंगे और फिर ऐसा ही हुआ असलम खान ने नदीम और बाकी सबी मजदूरों को बकराईट के दिन धेरों तोहफे और रुपे पैसे उपहार में दिये ताकि वो सब भी खुशी से अपने घर में बकराईट का जश्न मना सके नदीम ने और बाकी सब मजदूरों ने खूब धूमधाम से बकराईट मनाई सब मिलकर खुदा का शुक्रिया आदा करते हैं असलम खान ने उस दिन से अपने व्यवहार को बदल लिया वो नदीम और बाकी सब मजदूरों के साथ बहुत अच्छे से बरताव करता था असलम ने और भी लोगों के घर नदीम और बाकी मजदूरों को काम दिलवाया और वो पूरा ध्यान रखता था कि रशीद नदीम और सभी मजदूरों को सही तरीके से पैसे बांटे ताकि किसी भी म自दूर के साथ कुछ भी गलत ना हो और सभी म自दूरों का घर परिवार ठीक से चलता रहे रमधान का पाक महीना बस खत्म ही होने वाला था और जल्दी ही ईड का त्योहार आने वाला था हर रोजेदार की तरह सलीम को भी ईद का बेसबरी से इंतजार था सलीम की माली हालत बहुत अच्छी नहीं थी वो एक दर्जी था अपने ही घर के बाहर एक छोटी सी दुकान थी उसकी सिलाई का काम सलीम ने अपने अब्बू से सीखा था उस जमाने में सिलाई का काम बढ़िया चलता था लेकिन अब वक्त बदल चुका था लोग जादा तर रेडिमेट कपड़े खरीदना और पहनना पसंद करने लगे थे यही वज़ा थी कि सलीम का काम लगभग बंधी पढ़ गया था और इसी लिए सब कुछ बहुत मुश्किल हो गया था सुनिये जी, रोजे तो किसी तरह निकल गए लेकिन ईद को क्या करेंगे? बच्चों का बड़ा मन है नए कपड़े पहनने का तो सिल दीजेना दोनों के लिए एक-एक जोड़ी और वो सिवई इतना कहकर सलीम घर से बाहर आ गया वो अपने बीवी फातिमा से नजरे चुरा रहा था क्योंकि सच यही था कि एक दरजी होने के बावजूत वो अपने बच्चों के लिए ईद पर नए कपड़े नहीं सिल पा रहा था क्योंकि उसके पास कपड़ा खरीदने तक के पैसे नहीं थे फातिमा सलीम के हालात समझती थी लेकिन वो भी क्या करे बच्चों के फर्माईशी चेहरे उसे बोलने पर मजबूर कर ही देते थे अम्मी आपने अब उसे बात की हाँ हाँ बोल दिया है मैंने अब उने कहा कोशिश करेंगे फिर से कोशिश तब तो हो गया आपा रहने दो यहां तो अमीद लगाने ही बिकार है लगता है इस बार भी इन्ही फटे पुराने कपड़ों में मनेगी ईद और मनेगी भी क्या वही हर साल की तरह अमी पानी में सिवई उबाल कर दे देंगी बस हो गई हमारी ईद तो इससे अच्छा तो ईद आती ही नहीं साथ साल का अमान ये सब एक सांस में कह गया उसके मन में एक बार भी ये खयाल नहीं आया कि उसकी बातें फातिमा को कितनी तकलीव दे रही थी फिर उसी शाम सुनिये जी मैंने फैसला कर लिया है वो पास वाली सोसाइटी में मैं कली जाओंगी और फातिमा मुझ पर भरोसा रखो मैं कुछ कर लूँगा ना तुम घर पर वैसे ही बहुत काम करती हो इससे जादा महनत तुम्हारे लिए ठीक नहीं है ठीक तो वो भी नहीं जो हो रहा है बच्चों ने इस बार कितने मन से रोजे रखे हैं एद पर कुछ तो होना ही चाहिए उनके लिए और ऐसा नहीं है कि मुझे आप पर भरोसा नहीं है लेकिन जब तक आपका काम ठीक से नहीं चलता मैं आपकी मदद करना चाहती हूँ बस सलीम चाह कर भी फातिमा को रोप नहीं पाया और अगले ही दिन फातिमा काम की तलाश में निकल गई जी अस्सलाम आलिकुम मुझे राधा ने भेजा है अच्छा अच्छा वालिकुम असलाम आओ आओ अंदर आजो तुमने इससे पहले कहां काम किया है जी कहीं भी नहीं बस अपना घर ही संभालती आई हूँ अब तक तो देखो इद पर हमारे यहां बहुत बड़ी पार्टी है तो तुम सब कर तो लोगी न वो घर काफी बड़ा था घर की मालकिन हिना वहां अपनी बच्ची शाइना के साथ रहती थी हिना के शोहर का इंतकाल हो चुका था और अब वो खुद ही अपनी शोहर का गार्मेंट्स का बिजनेस संभाल रही थी अकेले रहने की वज़े से हिना का बरताव थोड़ा रूखा हो गया था वो ज़्यादा तर गुस्से में ही रहती थी ये क्या है फातिमा तुमने अब तक ब्रेकफास नहीं लगाया मैडम जी मैंने शाइना बेबी का टिफिन तयार कर दिया है और आप आपका तो रोजा होगा न नहीं मैं रोजे नहीं रखती तुम्हें मुझसे पूछ लेना चाहिए था ओ माफ कीचे का मैडम जी मैं बस अभी कुछ बना कर ले आती हूँ आपके लिए नहीं नहीं रहने दो अब मेरे पास टाइम नहीं है मैं जा रही हूँ इतना कहकर हिना घर से बाहर निकल गई और फातिमा शाइना के पास चली थे शाइना बेबी जल्दी करिये आपके स्कूल की बस आती ही होगी आंटी मेरा स्कूल जाने का मन नहीं है क्या ऐसा मत कहिए आपकी अम्मी गुस्सा करेंगी आपको अम्मी से कुछ बोलने की जरुरत नहीं है अम्मी तो वैसे भी शाम को घर आती है उन्हें कुछ पता नहीं चलेगा नहीं बेबी जी ये ये तो गलत होगा ना चली मैं आपको स्कूल के लिए तयार कर देती हूँ फातिमा के जोर देने पर शाइना स्कूल जाने के लिए तयार हो गई फातिमा ने उसे अपने हाथों से स्कूल के लिए तयार किया फिर शाम के वक्त मैडम जी वो कुछ बात करनी थी आपसे हाँ बोलो मैडम जी वो परसो इद है तो अरे हाँ मुझे तो याद ही नहीं था बहुत सारी तयारियां करनी होंगी पार्टी में कई लोग आएंगे ऐसा करो यहाँ बैठो मैं बताती हूं क्या-क्या बनाना है हिना ने जानने की कोशिश तक नहीं की कि आखिर फातिमा उससे क्या कहने वाली थी फातिमा चुप चाप हिना की सारी बात इंध्यान से सुनती रही फिर खुश तेर बात इतना सब ठीक रहेगा पर याद रहे फातिमा कोई गलती नहीं होनी चाहिए जी नहीं होगी मैडम जी एक गुजारिश है अगर आप पूरी कर दे तो बड़ी महरबानी होगी हाँ बोलो मैडम जी वो मेरे बच्चे ईद पर फातिमा अपनी बात पूरी कर पाती उससे पहले ही हिना के फोन पर किसी का कॉल आ गया और वो बात करते हुए अपने कमरे की तरफ चली गई ये देखकर फातिमा उदास हो गई तभी शायना स्कूल से वापस लोट आई और फातिमा को उदास देखकर उससे बोली क्या हुआ आँटी आप इतने सैड क्यों हो कुछ नहीं बेबी जी आप चलिए न मैं आपके कपड़े बदल देती हूँ नहीं पहले आप बताईए आप सैड क्यों हो सुबह मैंने आपकी बात माननी थी न तो अब आपको मेरी बात माननी होगी मुझे बताईए न क्या प्रॉब्लम है वो बेबी जी रहने दीजे कोई बात नहीं है आँटी बताईए न प्लीज शाइना फातिमा से जित करने लगती है जिसके बाद फातिमा उससे अपनी सारी परिशानिया कह देती है ओ गाद क्या ऐसा भी होता है मेरे पास तो कितने सारे नए कपड़े है और फिर भी अम्मी मुझे ईद के लिए नए कपड़े दिलवाने वाली है आंटी आप बिल्कुल परिशान मत हो मैं अम्मी को बोल दूँगी वो आपकी बच्चों के लिए भी नए कपड़े खरीद लेंगी फातिमा क्या है ये सब मैंने सब सुन लिया है तुम्हे अगर कुछ चाहिए तो मुझसे बात करो न शाइना से ये सब कहने का क्या मतलब है क्या करना चाहती हो तुम अम्मी आंटी को मत आतिये मैंने ये शाइना तुम चुप रहो और अपने कमरे में जा अभी मैडम ची आप गलत समझ रही है मैं बस मैं जो समझ रही हूँ ठीक समझ रही हूँ तुम्हें कुछ कहने की जरूरत नहीं है बस ये ईद की पार्टी निप्टाओ और फिर उसके बाद अपना हिसाब करो तू नहीं मैठम ची, ऐसा मत कहिए मुझे इस काम की बहुत जरूरत है जरूरत है तो क्या कुछ भी करोगी तुम मेरी शाइना भी बच्ची है उसे बहला कर तुम क्या करना चाहती थी मैं सब समझती हूँ इतना कहकर हिना वहां से चली गई फातिमा दुखी होकर देना की हिना ने उसे उसकी सफाई में कुछ कहने का मौका तक नहीं दिया अम्मी, आप आ गई अम्मी, कहा जा रहे हो तुम दोनों सिर्फ हम दोनों नहीं अम्मी बलकि आप भी तो चल रही हैं ना हमारे साथ इत के लिए कपड़े दिलवाने आप नहीं तो कहा था कल हाँ कहा तो था मैंने पर पर बच्चो पर क्या अम्मी, आप भी अबू की तरह जूट बोल रही थी क्या नहीं नहीं, पर वो क्या है न, अज मैडम जी से बात नहीं हो पाई कल मैं जरूर उनसे बात करूँगी और तब हम पक्का बाजार चलेंगे, ठीके फातिमा ने उस वक्त तो किसी तरह बच्चों को मना लिया लेकिन वो खुद नहीं जानती थी कि अगले दिन वो क्या करेगी इना के घर पर पार्टी की तयारियां जोर शोर से चल रही थी फातिमा भी इनी तयारियों में लगी थी, तब ही अच्छानक हिना ने खुद ही ये तय कर लिया था कि फातिमा ने ही शाइना को गायब किया है वो पुलस को फोन करने ही वाली थी कि तब ही अच्छानक शाइना खुद वहाँ पर आ गई उसके हाथों में धेर सारे कप्रे थे, जिनने फातिमा को देते हुए उसने कहा आंटी, ये लीजे, ये नए तो नहीं है, लेकिन बहुत पुराने भी नहीं है मैंने स्टोर रूम से लेकर आई हूँ, अब तो आपके बच्चे ईद पर खुश हो जाएंगे ना शाइना, क्या है ये सर, तुमसे ये सब किसने करने के लिए कहा, फातिमा ने ना नहीं मम्मी, आंटी ने मुझसे ये कप्रे लाने को नहीं कहा और उस दिन भी मैंने ही उनसे जिद की थी, तभी उन्होंने मुझे अपनी प्रॉब्लम बताई थी हिना के पास अप कहने को कुछ नहीं था, उसकी खुद की बेटी ने उसे वो सब याद दिला दिया, जिसे वो अपनी परिशानियों में भूल गई थी, उसने फॉरण शाइना से वो सारे कपड़े लेकर फातिमा को दिये और उससे कहा, फातिमा मुझे माफ करना, मैंने तुम्हें गलत समझा, पर एक बात बताओ, तुम्हारा तो एक बेटी और एक बेटा है न, तो सिर्फ इन कपड़ों से तो काम नहीं चलेगा, हम, शाइना, तो फिर चलेए ईद की शॉपिंग के लिए, शाइना ने मुस्कुरा कर हिना का हाथ थाम लिया, इसके बाद हिना ने ना सर्फ फातिमा के बच्चों को ईद पर नए कपड़े पहनाए, बल्कि उसने सलीम को भी काम पर रख लिया, सलीम हिना की गार्मेंट कमपणी के लिए कपड़े चिल्में लगा, और इस तरह हिना और फातिमा दोनों की ईद मुबारक हुए,